To all my dear friends to your own YouTube channel and you are watching AMIT AMBASTHA. Friend, जैसा कि आप देख रहे होंगे ये सिविल कोर्ट की वैकेंसी आ गई है। तो उससे पहले मैं बता दूं कि ये सिविल कोर्ट की वैकेंसी जो हाई कोर्ट ऑफ झारखंड के द्वारा निकाली जाती है, मैं इसी परीक्षा को 2014 और 2017 में क्वालिफाई कर चुका हूं और 2014 के वैकेंसी के हेड में अभी वर्तमान में Ranchi सिविल कोर्ट में कार्यरत हूं। ठीक है, तो हम लोग फ्रेंड्स आज देखते हैं ये नोटिफिकेशन जो कि काफ़ी टाइम पहले निकला और हम लोग इस वीडियो को बनाने में काफ़ी लेट कर रहे हैं, बट कोई दिक्कत नहीं है, मैं आज इसको डिस्कस करता हूं और आज इस नोटिफिकेशन को समझाता हूं, एडवर्टीजमेंट को बताता हूं कि क्या इसमें रिक्वायरमेंट्स होंगी, आ, कौन लोग इसको फॉर्म भर सकते हैं, क्या क्या इसमें डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी, डेट्स कब तक है ऑनलाइन और क्लोजिंग, और शायद ये सब आप ऑलरेडी जा भी चुके होंगे, पहले पढ़ चुके होंगे, देख चुके होंगे। तो इसको हम लोग जल्दी से एक बार देख के आगे करते हैं और फिर किस तरीके से इस एग्जाम को आप पास कर सकते हैं और क्या इसका work profile है फ्रेंड्स, और जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होता है Salary, तो वो क्या Salary इसमें है और किस तरह की लाइफ यहाँ पर आप आ, सिविल कोर्ट में देखते हैं, तो आज उन सब चीज़ों पर हम लोग डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें ज़्यादा टाइम हम लोग वेस्ट नहीं करते हैं क्योंकि ये ब्रोश्योर तो थोड़ा पुराना हो चुका है और आप लोग ऑलरेडी इसके गो थ्रू कर चुके होंगे। तो देखते हैं, let's see. यहाँ पर फ्रेंड्स 410 वैकेंसी के लिए ये नोटिफिकेशन आउट हुआ है, जो एडवर्टीजमेंट नंबर 5 एडमिन मिसलेनियस 2024 में आया है ऑनरेबल हाई कोर्ट ऑफ झारखंड के वेबसाइट पर। तो 410 ही टोटल आप देख रहे हैं। जनरल कैटेगरी के लिए 130, शेड्यूल कास्ट 58, शेड्यूल ट्राइब 143, बीसी 138, बीसी 214 और ईडब्ल्यूएस के लिए 27 सीट्स होंगी। ठीक है, रिजर्वेशन फॉर वुमेन, इसमें वुमेन्स के लिए रिजर्वेशन रखा गया है जो कि आप यहां पर रिस्पेक्टिवली देख सकते हैं। 4 4 5 1 कुल मिलाकर 40 रिजर्वेशन सीट्स होंगे, वो फीमेल के लिए रखे जाएंगे। ठीक है, इंक्लूडिंग ऑल द कैटेगरीज। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कि ये जो डेट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन है ये ऑलरेडी स्टार्टेड है फ्रेंड, 10/4 यानी 10 अप्रैल से ये चल रहा है और क्लोजिंग डेट जो है वो 9 मई 2024। तो फ्रेंड्स मैं ये बताना चाहता हूं कि आप लोग बिल्कुल इंपॉर्टेंटली इंपॉर्टेंट तरीके इंपॉर्टेंट समझकर इसको विद इन 9 के पहले ही आप भर लेंगे। ठीक है, अब जो इसमें पे स्केल और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है तो मैं बता दूं कि इसका पे स्केल 25,500 से लेके 81,100 का ये स्केल है, जिसको कि आप 2400 ग्रेड पे के नाम से जानते होंगे। और अगर आप Ranchi में आपकी नौकरी होती है तो आपको salary अराउंड 46,000 ग्रॉस बनता है, 46 से लेकर 47 के बीच में, 2400 का वर्तमान में अभी जो भी अलाउंसेस हैं उसको देखते हुए। अब देखिए इसमें क्राइटेरिया क्या है कि ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है, और कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। तो कंप्यूटर का नॉलेज के लिए मैं ये बता दूं कि किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की नॉलेज की बात नहीं की जा रही है। नॉलेज का बात मतलब हो गया कि एक, एक बेसिक नॉलेज होना चाहिए जिसमें कि आपको सी, जिसमें कि आपको वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट इन सब के बारे में जानना होगा। आ, आपको टाइपिंग करने आती होगी और टाइपिंग की स्पीड भी बहुत ज़्यादा नहीं होती है और 20 या 25 तक होता है, उससे ज़्यादा नहीं। आइए अब इस नेक्स्ट स्लाइड में कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं फ्रेंड जो मैं बताऊं।
अब यहाँ पर देखिए, ये डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको आ, लगेंगे जब आप फॉर्म भर रहे होंगे, तो ये डॉक्यूमेंट्स हैं। और मुझे लगता है कि आप लोगों में से जितने लोग वीडियो देख रहे होंगे, कई लोगों ने फॉर्म को ऑलरेडी भर भर चुका होगा, तो फिर भी आप देख लीजिए। Colour scan photograph of applicant, applicant का सिग्नेचर और ये जो प्रेस्क्राइब्ड इसका फॉर्मेट है कि कितने केबी के कितने बीच में, तो आप उसको भर देंगे। ठीक है। फीस की बात करें फ्रेंड तो ये पाँच सौ रुपये फीस है अनरिजर्व के लिए, ठीक है। E W S, B C one और बी सी टू, और एक सौ पच्चीस रुपये लगेंगे आपको S C S T candidates के लिए, और डिसेबल जो स्टूडेंट होंगे उनको ये फी नहीं देनी होगी, ठीक है। चलिए, तो अब मैं बता दूं कि एग्जाम का फॉर्मेट कैसे होता है फ्रेंड। तो ये एग्जाम होगा फ्रेंड्स पहले दिन जो आपको ये रिटर्न एग्जाम होगा, और रिटर्न में ही आज सब्जेक्टिव होते हैं बीस नंबर के, जिसमें कि आपको एक लेटर, सॉरी लेटर नहीं, आपको एक ऐसे आर्टिकल लिखना पड़ता है। उसको जब आप पास कर जाएंगे तो फिर आपके लिए कंप्यूटर का टेस्ट होगा। उस टेस्ट में आपको ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट करके एक पैसेज टाइप करना होगा। और सीपीटी, सीपीटी कहने का मतलब कि पावर पॉइंट और एक्सेल के कुछ फॉर्मूलाज आपको जानने होंगे, वो आपसे पूछे जा सकते हैं। इसको प्रैक्टिकली आपको करके दिखाना पड़ता है। और जब आप इन दोनों में क्वालिफाई कर जाते हैं तो फिर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, जो कि मोस्ट प्रोबेबली झालसा में ऑर्गेनाइज होता है, और झालसा नहीं तो फिर वो झारखंड हाईकोर्ट में वो ऑर्गेनाइज होगा। वहाँ जब आप इंटरव्यू जब दे रहे थे, इंटरव्यू टोटल पंद्रह मार्क्स के होंगे, पंद्रह मार्क्स, तो ये सारे नंबर्स आपको मिलाकर आपके मेरिट लिस्ट तैयार होंगे। और मेरिट में अगर आप जैसे ऊपर रहिएगा तो आपके मन के हिसाब से डिस्ट्रिक्ट आपको एलोकेट कर दिया जाएगा। जैसे हमारे टाइम में हम लोगों का रैंक ऊंचा था, इसलिए हम लोगों को Ranchi मिल गया था, तो अकॉर्डिंगली रैंक के हिसाब से आपको डिस्ट्रिक्ट मिलेगा। और Ranchi में फ्रेंड्स यही है कि Ranchi आप आएंगे तो आपको Salary पॉइंट से इंक्रीज, Salary थोड़ी बढ़ी भी मिलती है, क्योंकि Ranchi, जमशेदपुर और धनबाद, ये तीन जगह आपको Salary बढ़ी भी मिलेगी। बट इसमें माइनस पॉइंट भी है कि काम यहाँ पर बहुत होता है। तो आइए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट और जो ज़्यादा क्यूरियोसिटी से स्टूडेंट्स देखते हैं किसी भी वैकेंसी को, तो उन पर बात कर लें। तो चूंकि मैं इसमें ऑलरेडी वर्क कर रहा हूँ, तो मैं आपको कोशिश करता हूँ कि बिल्कुल जेन्युइन और जो सटीक इन्फॉर्मेशन है वो आपको बता सकूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे इंटरेस्टिंग होता है वो होता है फ्रेंड्स Salary. किसी भी वैकेंसी के लिए आप किसी भी जॉब में जाते हैं तो सबसे फॉरमोस्ट होता है कि Salary क्या है भाई, उसके लिए लोग जो बच्चे होते हैं काफ़ी एक्साइटेड होते हैं उसको जानने के लिए कि क्या है। तो चूंकि ये चौबीस सौ ग्रेड पे की Salary है, चौबीस सौ ग्रेड पे स्केल आप देख रहे होंगे, ये पच्चीस हजार पाँच सौ वाला स्केल है।
तो इसमें फ्रेंड टोटल Salary अगर आप Ranchi में हैं तो ये लगभग छियालीस हज़ार से लेकर forty six point five thousand आपको ये ग्रॉस बन जाता है। ठीक है, ये Salary है Ranchi, ये किसके लिए है? फॉर Ranchi, जमशेदपुर और धनबाद। ठीक है, बाकी अदर डिस्ट्रिक्ट जो हैं 24 में ये थ्री माइनस करके जो बाकी 21 डिस्ट्रिक्ट्स हो रहे हैं तो उसमें आप पाँच हज़ार, छः हज़ार और माइनस कर सकते हैं, ये आप माइनस कर दें तो वो Salary आपको यहाँ पर मिलती है। ठीक है, अब मैं आपको work profile बता दे रहा हूँ कि आपका PROFILE मैनेजमेंट आप किस तरह से काम करते हैं, आपको क्या काम करना पड़ेगा और किसके अंडर में आपको काम करना पड़ता है, ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए, एक चीज़ और मैं बताता हूँ फ्रेंड्स, जैसे ये हाई कोर्ट ने ये एडवर्टीजमेंट निकाला है for the post of Assistant और क्लर्क, तो मैं ये बता दूँ कि नॉमेनक्लेचर में अभी क्लर्क करके कोई नॉमेनक्लेचर Ranchi सिविल कोर्ट में नहीं होता। ये 2014 के वैकेंसी में ऐसा था कि ग्राम न्यायालय और सीबीआई कोर्ट में फॉर ए क्लर्क अपॉइंटमेंट हुआ था जो 1900 ग्रेड पे में था, बट अभी फॉर नाउ अगर आप बात करें तो अभी सिर्फ और सिर्फ ये Assistant का ही पोस्ट है, कहीं पर भी क्लर्क करके नहीं है। ठीक है, तो देखिए अब मैं आपको ये PROFILE समझाता हूँ। ये मैं PROFILE बताता हूँ कि आप कहाँ पर काम करेंगे और क्या काम करना होता है। तो फ्रेंड्स जैसे ये आप देख रहे होंगे जुडिशियल कमिश्नर, ठीक है, Ranchi में इसको जेसी कहा जाता है और अदर डिस्ट्रिक्ट्स में इसको डिस्ट्रिक्ट जज कहा जाता है, प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट जज। ठीक है, ये एक होते हैं। उसके बाद ये एडिशनल जुडिशियल कमिश्नर और Ranchi के अलावा जो दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स होंगे उसमें ये एडीजे कहलाएँगे, एडीजे कहलाएँगे। ये हो गया सीजेएम, चीफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट, और ये हो गया मैजिस्ट्रेट्स। तो फ्रेंड्स जितने भी असिस्टेंट्स की अपॉइंटमेंट होगी इस एग्जाम के थ्रू, उनको काम करना पड़ेगा जुडिशियल कमिश्नर के कोर्ट में, एजेसीज के कोर्ट में, सीजेएम के कोर्ट में और मैजिस्ट्रेट्स के कोर्ट में। ठीक है, तो इतनी जगह उन लोगों को काम करना पड़ता है और ये सब सिविल कोर्ट के ही अंदर में आते हैं।
ये सब सिविल कोर्ट के अंदर ही आते हैं, ठीक है। सिविल कोर्ट एक प्रेमाइसिस को कहते हैं जिस प्रेमाइसिस के अंदर various number of courts are being run. तो उसी तरीके से जेसी, एजेसी, सीजेएम और मजिस्ट्रेट, तो इन सब के यहाँ आपको काम करने का मौका मिलता है, Assistant जितने भी अपॉइंटमेंट होंगे, ठीक है। सीजेएम की बात करूँ तो ये चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट हो गए, और ये जो मजिस्ट्रेट, तो इसमें कई सारे मजिस्ट्रेट होते हैं। सपोज करिए ऐसे Ranchi जैसा डिस्ट्रिक्ट में अगर 25 मजिस्ट्रेट हैं तो ये 25 एक सीजेएम और एजेसीज भी काफ़ी होंगे, 10 से 15 हो सकते हैं। तो इस तरीके से इतने नंबर ऑफ कोर्ट्स में आपको काम करने का मौका मिलता है। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसा कि आप देख रहे होंगे कि ये Assistant की वैकेंसी है और मैंने आपको Salary बताया, work profile बताया कि क्या करना है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आपको करना क्या रहता है। तो फ्रेंड जैसे कि जिस तरीके से कोर्ट चलता है, तो कोर्ट चलता है तो पर डे आपके यहाँ 100 केसेस लिस्टेड होते हैं, 150 केसेस लिस्टेड होते हैं, 80 केसेस लिस्टेड होते हैं। तो हर एक रिकॉर्ड में काम क्या होता है तो उसको लिखा जाता है, जिसको ऑर्डर शीट में लिखते हैं। पर डे का प्रोसीडिंग्स क्या होता है तो वो लिखने का काम असिस्टेंट्स जो रिक्रूट होते हैं वो करते हैं। वो Assistant का ही काम हो गया, वो लिखते हैं, ठीक है। पर डे के प्रोसीडिंग्स के बारे में लिखते हैं। और उसी में जज साहब लोग क्या करते हैं कि उसमें कई सारे डायरेक्शंस दिए जाते हैं। डायरेक्शन इन द टर्म्स कि डायरेक्शन होता है, कईयों में लेटर लिखना होता है, डीजीपी को लेटर लिखना पड़ता है, जिले के एसपी को लेटर लिखना पड़ता है, अक्यूज्ड को पकड़ने के लिए वारंट की जरूरत होती है तो एनबीडब्ल्यू इशू होता है फ्रेंड्स, 82, 83, इस तरह के कई सारे सीआरपीसी के प्रोसीजर्स हैं जो कि किए जाते हैं। तो यहाँ पर ये लिखने का काम और उनको कंप्लायंस करने का काम, एनबीडब्ल्यू जैसे टू इशू एनबीडब्ल्यू, तो एनबीडब्ल्यू इशू कौन करेगा, तो एनबीडब्ल्यू इशू इसी वैकेंसी से जो रिक्रूटेड Assistant होंगे उनका काम होगा कि वो एनबीडब्ल्यू को इशू करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये काम Assistant का ये हो गया कि इस डेली प्रोसीडिंग्स को लिखना और जो ऑर्डर्स होंगे उनको कंप्लाई करना। तो इस तरह का काम ये आपको जुडिशियल कमिश्नर के कोर्ट में भी होगा, एजेसीज के कोर्ट में भी होगा, सीजेएम के कोर्ट में भी होगा और मजिस्ट्रेट्स के कोर्ट में भी होगा, ठीक है। सीजेएम की जब मैं बात करूं, मजिस्ट्रेट की बात करूं तो क्रिमिनल पावर, अगर ये सिविल का काम कर रहे होंगे तो इनको सब जज कहा जाएगा। उसी तरीके से मजिस्ट्रेट अगर सिविल का काम करेंगे तो ये मुंसफ कहा जाएगा, ठीक है। तो ये जो मैंने आपको ऑर्डर दिखाया तो इससे आप ये भी समझ सकते हैं कि इसी हायरार्की में सिविल कोर्ट में काम होता है। ये सबसे ऊपर टॉप लेवल पे हो गए, उसके नीचे ये, उसके नीचे ये, उसके नीचे ये, इस तरीके से यहाँ पर काम होता है। फ्रेंड्स जो कंटेम्प्रेरी जितने भी आप जॉब्स देख रहे होंगे स्टेट गवर्नमेंट में जो कि सेम स्किल प्रोवाइड करते हैं, तो उससे ये थोड़ा सा बेहतर इस वजह से हो जाता है कि चूंकि यहाँ पर आप जज के साथ काम करते हैं तो इनकी एक इमेज ऑलरेडी होती है, ऑनेस्ट ऑनेस्टी की एक इमेज होती है, और चूंकि judiciary is always placed above the executive and the legislature, तो इस वजह से यहाँ पर आपको सम्मान थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है। और उसके बाद चूँकि आप यहाँ पर ईडी के केसेस को देख रहे हैं, आप सीबीआई के केसेस को देख रहे हैं, तो आपकी इंटरेक्शन यहाँ पर इंस्पेक्टर, डीएसपी और एसपी, इवन कुछ केसेस में डीआईजी रैंक के ऑफिसर्स के साथ भी होती है, तो इसलिए आपको समाज में बहुत सारी चीज़ आपके लिए आसान हो जाता है। ठीक है, ये तो बात हो गई फ्रेंड्स work profile की कि आपको क्या करना होता है और किस तरीके से ये दूसरे जॉब से सेम स्केल में थोड़ा बेहतर है। अब मैं आपको कुछ और चीज़ बताता हूँ जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है और अगर आ, वो इम्प्लीमेंट हो जाता है फ्रेंड्स तो ये जॉब फिर काफ़ी बढ़िया और हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए आइए मैं आपको डिस्कस करता हूँ। Jharkhand civil courts staffs and officer, ये फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे Jharkhand civil court staff and officers rule 2018 जो कि हमारे झारखंड ऑनरेबल झारखंड हाई कोर्ट्स के द्वारा बनाया गया। तो फ्रेंड्स ये जो है रूल जो है ये कुछ जिलों में, तीन चार जिलों में इंप्लीमेंट हो चुका है और अगर ये बहुत ही जल्दी अब सारे जिलों में भी इंप्लीमेंट होने की इसकी पूरी उम्मीद है। और ये फ्रेंड जैसे ही इंप्लीमेंट हो जाता है तो उसके बाद फिर ये Assistant की जॉब जो है इसमें और बेहतरी आपको दिखने लगेगी और चार चांद इसमें लग जाएंगे। कैसे लगेंगे तो मैं बताता हूँ। सबसे पहले तो फ्रेंड अभी की बात बताता हूँ। अब जैसे अभी जैसे Assistant है, Assistant में आप रिक्रूट होते हैं तो after the implementation of this Jharkhand civil court staff and officers rule 2018, यहाँ पर आपकी promotion जो है Assistant एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर तक होगी, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर तक होगी, और जिसका स्केल काफी अच्छा होगा। ठीक है, Salary आपकी बढ़ेगी, आपका ग्रेड पे बढ़ेगा और सबसे बड़ी बात कि जो नोमेनक्लेचर में आप थे, आप Assistant थे, उससे आप Assistant से आप बढ़ेंगे, आप सेक्शन ऑफिसर बनेंगे, आप एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर बन सकते हैं। इस तरीके के इसमें संभावना है जो कि काफी which is on the cards आप बोल सकते हैं कि ये वेरी लाइकली टू हैपन और इंप्लीमेंट आप इसको बोल सकते हैं कि बहुत जल्दी इंप्लीमेंट होने वाला है। और ये इंप्लीमेंट जैसे हो जाता है तो मैं आपको बता दूं कि फिर झारखंड जो आप सिविल सर्विसेज होती हैं उसके बाद अगर आप प्लेस करना चाहें तो आप सिविल कोर्ट के इस जॉब को प्लेस कर सकते हैं। ठीक है, माइंड it, मैं बोल रहा हूं कि Jharkhand civil court staff and officer rule implement होने के बाद आप इस Assistant के पोस्ट को आप बिल्कुल ही सिविल सर्विसेज के बाद आप प्लेस कर सकते हैं। ठीक है, और ये तो प्लस पॉइंट हो गए, सब अच्छी अच्छी बातें मैंने आपको बताई। और अब कुछ जो नेगेटिव आप बोल सकते हैं या फिर थोड़ा बर्डनसम जो हो वो मैं आपको बता दूं कि फ्रेंड्स काम यहाँ पर बहुत ज़्यादा रहता है।
ठीक है। अगर जैसे कि प्रीवियस स्लाइड्स में मैंने आपको दिखाया, मैंने आपको बताया था कि ये सब कोर्ट्स होते हैं, जुडिशियल कमिश्नर, एजेसी, सीजीएम और मजिस्ट्रेट। तो मैं ये बता दूं फ्रेंड्स कि चूंकि यहाँ पर ये कोर्ट होता है, जैसा आप बैठते हैं तो ये काफ़ी डिसिप्लिन्ड होता है फ्रेंड्स। आप यहाँ पर let it go और कैजुअल वे में आप कुछ काम नहीं कर सकते। आपको you have to be a very disciplined employ, आपको बहुत तरीके से यहाँ पर रहना पड़ेगा। There are lots of protocols that you have to follow, आपको फॉलो करने पड़ता है यहाँ पर, ठीक है। आप इस कोर्ट में रहें, जेसी में रहें, सीजीएम में रहें या फिर मजिस्ट्रेट में रहें, कुछ भी रहें। दूसरी बात, आपको फ्रेंड्स काम बहुत रहेगी, ये आप माइनस पॉइंट बोलो इसको या फिर आप जिस तरीके से इसको समझना है। अब जैसे ये मजिस्ट्रेट्स होते हैं तो इनके पास सारे पुलिस स्टेशन वगैरह होते हैं, सीजीएम के पास पुलिस स्टेशन वगैरह होते हैं, तो यहाँ पर आपको काम करने पड़ेंगे। आप अगर चाहेंगे कि आप बिल्कुल ऑफिस जाएं और बिना काम किए हुए अगर घर आ जाएं तो वो संभव इस नौकरी के साथ तो नहीं है। एटलीस्ट जो बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट हैं, Ranchi हो गया, जमशेदपुर हो गया, धनबाद हो गया, तो वहाँ पर ये सब फ्रेंड्स it's not possible, ठीक है। तो आप इसको माइनस पॉइंट कहें या फिर वर्क का एक नेचर कहें, तो चूँकि एक एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करा रही है ये high court for the various civil courts of Jharkhand, तो ये हम लोगों को तो एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा अगर हम लोग नौकरी करना चाहते हैं, अपने पैर पे खड़े होना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स ये सारी बातें मैंने आपको आज जो बताई, तो ये सिविल कोर्ट से रिलेटेड उसकी Salary के बारे में थी, profile के बारे में थी और किस तरह का वहाँ पर वर्क नेचर है वो मैं, मैंने आपको बताया, ठीक है। और आ, मैंने एक whatsapp group भी बनाया है, तो अगर आप चाहें तो आप उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसको लिंक को दे दिया है, आप उससे जाके उसमें ज्वाइन कर लें। और मैं ये कोशिश करूँगा कि मेरे जो भी एक्सपीरियंसेस होंगे, ठीक है, मैं आपको फिर से ऐड कर देता हूँ कि मैंने इस एग्ज़ाम को दो बार पास किया है, 2014 और 2017 में। तो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से कि क्वेश्चंस कहाँ से आएंगे, क्या होंगे, तो मैं कोशिश करूँगा कि वहाँ पर कुछ मटेरियल आपको प्रोवाइड करा सकूँ। और फ्री क्लासेस जो होंगे मैं अपने इसी चैनल पे कंटेंट आपको डालता रहूँगा, जिसको आप देखें, अगर आप, आपको लगे कि वो उचित है तो आप बिल्कुल उसको आगे कर सकते हैं। और मैं ये बता दूं कि इस एग्ज़ाम के लिए फ्रेंड्स जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए जो मेरिट बनाने में काम आएगी वो इंग्लिश का पेपर होगा, ठीक है। इंग्लिश का पेपर सिविल कोर्ट में आप देख सकते हैं, जो भी आपके परिचितों ने दिया होगा, तो इंग्लिश का पेपर थोड़ा सा अच्छा होता है, एडवांस होता है, और इंग्लिश में अगर आपने अच्छे मार्क्स किए हैं तो हो सकता है कि आपको नौकरी आ, इसमें आप क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं वो whatsapp group का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आ, मैं दे दूंगा, जिससे आप जुड़ें। और फॉर किसी भी तरह के क्वेरीज रिलेटेड टू ये इस जॉब से या फिर कुछ और प्रिपरेशन से संबंधित कोई भी क्वेरीज होंगे तो आप मेरे नंबर पे आप बिल्कुल संपर्क कर सकते हैं।
ब्रोश्योर आपके साथ थोड़ा सा लेट शेयर कर रहा हूँ। So I am extremely sorry for that but बहुत लेट से भी हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, किसी तरीके की कोई परेशानी नहीं है। नौ मई तक ये डेट है, आप बिल्कुल फॉर्म भरें। जिन लोगों ने फॉर्म नहीं भरा, आप फॉर्म भरें, किसी तरह की परेशानी हो तो आप इसमें संपर्क कर सकते हैं। जो मैंने नंबर हमारे स्क्रीन पे फ्लैश कर रहा होगा, आप उस पर संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। और ओवरऑल मैं यही कहूँगा कि नौकरी है और बिल्कुल आप कर सकते हैं, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। और जैसा कि मैंने बताया आपको, वो रूल इम्प्लीमेंट हो जाता है, उसके बाद ये नौकरी और भी बेहतर हो जाएगी और आप बिल्कुल इसको एक सम्मानजनक तरीके से इसको आप कर सकते हैं, कहीं भी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। और ये तो हमेशा ख्याल में रखें फ्रेंड्स कि आप इस ग्रेड पे में दूसरे किसी डिपार्टमेंट में भी रहते हैं तो उससे आप बिल्कुल अच्छे पोजीशन पे यहाँ पर रहेंगे, ये दैट्स फॉर श्योर, ये आप बिल्कुल समझें। जिस तरीके से judiciary is above all the legislature and the executive, उसी तरीके से आपकी जॉब भी कंटेम्प्रेरीज के साथ बिल्कुल ऊंचे स्तर पर रहेगी। तो फ्रेंड्स, मेरा आज का वीडियो बनाने का यही मोटो था कि मैं आपको समझा सकूँ थोड़ा ब्रोश्योर और civil courts के बारे में थोड़ा बता सकूँ, जिससे आप कुछ मोटिवेट हो जाएं और चीज़ों को समझें और आप अपने तैयारी में और चार चांद लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियोज़ आपको अच्छा लगा होगा तो आप बिल्कुल इसे शेयर करें और नंबर ऑफ पीपल में शेयर करें ताकि सारे लोग इसके बारे में जान सकें। और, और अगर जिन लोगों ने फॉर्म नहीं भरा है तो इस फॉर्म को बिल्कुल भरें। फॉर्म फ्रेंड्स, आप इस फॉर्म को बिल्कुल भरें और अच्छे से तैयारी करें। और मैं टाइम टू टाइम अपने इसी चैनल के माध्यम से कुछ फ्री कंटेंट डालता रहूँगा जिसको आप देखें। और मैंने whatsapp group भी एक बनाया हुआ है, आप उसको ज्वाइन करें और प्रिपरेशन जिस, जिस पे हम लोग प्रिपरेशन के लिए डिस्कशन करेंगे, वहाँ पर कुछ कुछ कंटेंट्स और डालते जाएंगे, जिससे आप लोगों के लिए ये एग्जाम को निकालना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो डेफिनेटली इसको शेयर करें और लोगों में, और, और आगे भी हमारे वीडियोस आते रहेंगे, उसको आप देखते रहें, ठीक है। Thank you so much.